हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बीपीएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की सीरीज़ हम लोग चला रहे हैं। मैं आपको बता दूं 1993, 1993 में जो पूछे गए प्रश्न हैं उनका पार्ट टू है। अब आप बोलोगे पार्ट वन किधर है, तो पार्ट वन आपको मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहां से जाकर देख लीजिए। दूसरी बात, टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, वहां पे जो है लेटेस्ट अपडेट आते रहती है, कौन सी वीडियो अपलोड हुई है नहीं हुई है, तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। चलिए, बहुत प्रचार प्रसार हुआ, पहले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 51, दिल्ली में विजय घाट किसकी समाधि स्थल को, यहाँ पे स्थल छूट गया है, किसे जो है कहा जाता है? विजय घाट के बारे में आप बिल्कुल आसानी से जान लीजिए। विजय घाट का जो आंसर है वो है लाल बहादुर शास्त्री। लाल बहादुर शास्त्री के समाधि स्थल को हम लोग विजय घाट के नाम से जानते हैं। लेकिन आपको याद होगा मैंने जब छियानवे का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराया था, वहाँ पे जवाहरलाल नेहरू के बारे में पूछा गया था, जो कि आंसर क्या हो जाएगा, शांतिवन। आई रिपीट, शांतिवन जो है समाधि स्थल वो किनका है, जवाहरलाल नेहरू का। अब देखिए जगजीवन राम के बारे में पूछ ले तो समता स्थल, इनके समाधि स्थल का नाम क्या है भैया, समता स्थल। अब देखिए राजीव गांधी के समाधि स्थल को क्या कहते हैं, तो देखिए समाधि स्थल जो है राजीव गांधी का, उसे कहा जाएगा वीरभूमि। क्या कहा जाएगा, वीरभूमि। पेन पेपर पे आपने इसे नोट डाउन कर लिया होगा, ऐसी मेरी उम्मीद है आप लोगों से। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए, जी हाँ अमेरिका, यूएसए में जो है अमेरिका के कौन से वो राष्ट्रपति थे, ना कभी वो राष्ट्रपति बने ना ही उपराष्ट्रपति पद के लिए वो निर्वाचित हुए। तो देखिए उसका नाम आपको बताना है। उस देखिए ये करंट अफेयर्स था उस समय का, इनमें से जो है कुछ जो कैनेडी हैं, जे एफ कैनेडी, इनके नाम से एयरपोर्ट भी है, लेकिन ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है तो इसे जो है आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपसे तीन क्वेश्चन पूछूंगा जिसका जवाब आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। यूएसए के करंट प्रेसिडेंट का नाम, यानी कि अमेरिका के अभी के जो करंट प्रेसिडेंट हैं उनका नाम बता दीजिए। अमेरिका में मैक्सिमम यानी कि अधिकतम कितने जो है आप टर्म तक, यानी कि कितनी बार जो है आप राष्ट्रपति बन सकते हैं, उसका जवाब दीजिएगा। तीसरा जवाब आपको देना है अमेरिका में राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने सालों का होता है। जैसे इंडिया में प्रेसिडेंट पाँच साल के लिए रहते हैं तो अमेरिका में कितने साल के लिए रहते हैं। चलिए एक बोनस क्वेश्चन आप लोगों के लिए, अमेरिका के उपराष्ट्रपति का नाम आपको नीचे कमेंट में बताना है। भारतीय ओरिजिन की ये महिला है, नीचे कमेंट करके ये चारों सवाल का जवाब आप लोग जरूर दीजिएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है। हो सकता है कि कोई क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए और आप लिखो तो आपके दिमाग में ये फंस जाए, रह जाए और एग्जाम में भगवान की कृपा से आपके लिए ये आ जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 53, किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला राष्ट्र राज्यपाल का नाम बताना है, यानी कि वेरी फर्स्ट फीमेल गवर्नर कौन थी। भारत की, स्वतंत्र भारत की बात हो, हो रही है यहाँ पे, तो याद रखिएगा उनका नाम है श्रीमती सरोजनी नायडू। आंसर क्या होगा दोस्तों, सरोजनी नायडू। अब पूछ दिया जाएगा कि प्रथम महिला जो राज्यपाल थी वो किस राज्य की बनी थी? तो इसका भी उत्तर आपको क्या रखना है याद, देखो मैं इसे कट कर देता हूँ, यूपी, यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश, बिहार का ये पड़ोसी राज्य है। आगे देखिए एक और नाम आपको यहाँ से दिखेगा, श्रीमती सुचेता कृपलानी। ये भी यूपी की जो है मुख्यमंत्री बनी थी और सुचेता कृपलानी जो है पहली महिला सीएम है। क्या है? पहली महिला सीएम। सारी बातें क्लियर हो गई होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अपने दोस्तों तक इसे जरूर से जरूर शेयर करें, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। भारत में यह कौन प्रमाणित करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं? भारत के राष्ट्रपति करते हैं या प्रधानमंत्री करते हैं, वित्त आयोग के अध्यक्ष करते हैं या लोकसभा अध्यक्ष करते हैं? तो देखिए फिलहाल मैं आपको बताता हूं, अभी भारत के जो लोकसभा अध्यक्ष हैं जिनका नाम है ओम बिरला, ठीक है, याद रखिए ये राजस्थान से आते हैं। ओम बिरला जो है यहाँ के अभी जो है राज्यसभा के क्या है, अध्यक्ष है, ठीक है। ये तो पहली बात हो गई, चलो अच्छी बात है। लेकिन प्रथम महिला लोकसभा की स्पीकर कौन थी जो कि बाहर, जो बिहार से आती थी, उनका नाम देखिए मैं बता दूं, मीरा कुमार। उनका नाम क्या था? मीरा कुमार। इसके बाद सुमित्रा महाजन भी बनी जो कि इंदौर से बराबर जीतती थी, वो भी जो है लोकसभा की अध्यक्ष बन चुकी है। लेकिन फिलहाल इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा लोकसभा अध्यक्ष। मैंने आपको करंट लोकसभा अध्यक्ष का नाम भी बता दिया है, तो याद रखिएगा एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है। ये पॉलिटी यानी कि सिविक्स का क्वेश्चन है। एशियन गेम उन्नीस सौ बिरासी में खेले गए थे, देखिए नहीं पूछा जाएगा ये, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है करंट अफेयर्स का है। करंट अफेयर्स के ऊपर अगर आपको एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो नीचे करंट अफेयर्स जरूर लिख दीजिएगा, जिसमें मैं टॉप हंड्रेड क्वेश्चन जो बार-बार एग्जाम में आते हैं और रिसेंटली छः महीने की एक्टिविटी की, वो मैं आपके साथ साझा कर दूंगा। बरौनी ताप घर जो है बिजली घर, ये कहाँ पर स्थित है? बरौनी ताप बिजली घर कहाँ स्थित है? आसाम में, बिहार में, हिमाचल प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में। अब आपको देखो बरौनी के बारे में पता ही है, बरौनी कहाँ है? बिहार में है। तो राइट आंसर आपको भी अब पता चल चुका होगा, ऑप्शन टू इसका क्या है, करेक्ट है, बरौनी। लेकिन अब क्वेश्चन में देखो ट्विस्ट क्या आता है, एग्जाम में आपसे ये पूछा जा सकता है कि इसे जो है बरौनी ताप बिजली घर को कब स्थापित किया गया है? तो याद रखिएगा 1962 में। और 1962 में हम लोगों ने जो है चीन के साथ लड़ाई भी लड़ी थी, जिसमें अनफॉर्चुनेटली हमारी हार हुई थी और हमने अक्साई चीन या फिर उत्तराखंड का बहुत सारा हिस्सा जो है सरकार के द्वारा जो है गंवा दिया था। खैर हमारी हार हुई थी, इस हार को हमें स्वीकार करके आगे बढ़ना चाहिए। फिलहाल मैं जो आगे बढ़ूंगा और बताऊंगा आप लोगों को, बरौनी तापघर जो है रसिया के द्वारा, जी हाँ, रसिया की सहायता से जो है इसे स्थापित किया गया था। रसिया हमारा बहुत ही पुराना दोस्त है, हमारा नहीं हम सभी का बहुत पुराना दोस्त है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, भारत का जो पहली बोलने वाली चलचित्र यानी कि फिल्म, याद रखना मूवी जो है पहले जो है बिना बोलने वाली मूवी आती थी, तो पहले बिना बोलने वाली मूवी का नाम राजा हरिश्चंद्र था, लेकिन बोलने वाला चलचित्र यानी मूवी का नाम जो है वो है आलम आरा। याद रखिएगा Alam Ara is the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे।
गांधी नामक चित्र में कस्तूरबा गांधी यानी कि गांधी जी की पत्नी की भूमिका किसने निभाई थी? तो ये तो बहुत ही आसान सा आंसर है, इसे आप सभी को पता होना चाहिए, एग्जाम में ये बहुत बार पूछा जा चुका है। रोहिणी हट्टंगडी के द्वारा जो है गांधी जी की पत्नी की भूमिका को अदा किया गया था। लेकिन क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है ना कि गांधी जी के रोल को किसने प्ले किया था, तो इनका नाम याद रखिएगा, ये नाम था वैन किंग्सले। याद रखिएगा क्या नाम है इनका, वैन किंग्सले। और ये भी बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, पेन पेपर पे नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। और एक और बात, अगर जनगणना के ऊपर आपको एक वीडियो चाहिए होगी जो कि 2011 के ऊपर बेस्ड है तो 2011 लिख देना, क्योंकि यहाँ से आप देख पाओगे कि कितने जनगणना के प्रश्न पूछे गए थे पिछली बार। ठीक है, तो यहाँ से देखो जनगणना उन्नीस सौ इक्यानवे के आधार पर सर जो शिशु मृत्यु दर थी कि सबसे अधिक किसकी थी, तो देखिए उस समय के आधार पर एमपी था, लेकिन आपको नीचे कमेंट करके बताना है 2011 के अनुसार किस राज्य में शिशु मृत्यु दर सबसे अधिक है, द मोस्ट जो इन्फार्ट मॉर्टेलिटी रेट है वो किस राज्य का है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। पौधों का प्रमुख प्रकाश संश्लेषी अंग कौन सा है? उन्नीस सौ छियानवे का वीडियो देखिए प्रीवियस क्वेश्चन पेपर का, वहां भी ये क्वेश्चन हो बहु आया था। तो देखो रिपीट क्वेश्चन तो होते हैं भैया। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पुष्प नहीं होगा, स्तंभ भी नहीं होगा, मूल भी नहीं होगा, पत्ती, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थर्ड। चलिए आगे बढ़ेंगे। अनुवांशिकता के नियम के जन्मदाता, देखो उन्नीस सौ छियानवे का क्वेश्चन है और मैंने वहां पे थोड़ा सा गलती कर दी थी, गफलत कर दी थी। मैंने वहां पे आंसर इसका क्या बता दिया था, इसका आंसर मैंने चार्ल्स डार्विन बता दिया था जो कि गलत है। इसका आंसर है ग्रेगर मेंडल। क्या है? ग्रेगर मेंडल। 61 का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थर्ड। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, कौन से हिंदी कवि का संबंध भक्ति परंपरा से है? तो देखिए रसखान इसका राइट आंसर है। रसखान जो है कृष्ण की भक्ति के ऊपर, कृष्ण के ऊपर जो है कविता लिखते थे। तो आप सोच लो भारत की विरासत कितनी मजबूत है कि कोई एक मुस्लिम कृष्ण की भक्ति करता हो और कृष्ण के ऊपर बहुत सारे उसने काव्य रच दिए, कविताएं रच दी। ऐसा देश है हमारा। चलिए आगे बढ़ेंगे। इज यू लाइक इट, यानी कि क्या इसे आप पसंद करते हैं, ये किताब का नाम है, आपको बताना है इसे किसने लिखा। तो देखिए इसे लिखा गया है शेक्सपियर के द्वारा। शेक्सपियर जो कि इंग्लिश के शेक्सपियर हैं, उसी तरह से हिंदी के जो प्रेमचंद्र हैं उसी तरह से इंग्लिश के शेक्सपियर हैं, इंग्लिश भाषा में ये लिखा करते थे। ऑप्शन टू आपका राइट आंसर हो जाएगा। कीमतें प्रायः कम कब होती है? तो देखिए यानी कि किसी भी कीमत, किसी भी वस्तु की कीमत गिर कब जाती है? जब आर्थिक मंदी आ जाती है। 2020 में याद रखना दूध, अंडे, प्याज सबकी कीमतें नीचे गिर गई थी। लोग कम खरीदना चाहते थे, पैसे बचाना चाहते थे, तो उस समय सारी कीमतें नीचे आ गई थी। लेकिन जब मुद्रा सॉरी मुद्रा स्फीति हो जाती है तो कीमतें क्या होती है, बढ़ जाती है। इस बात का खास ख्याल रखिएगा, हो सकता है कि एग्जाम में यही प्रश्न पूछ दिया जाए। 1930 के दशक में आर्थिक संकट कहाँ आरंभ हुआ था? कहाँ है अमेरिका? एक नंबर में है अमेरिका, यानी कि यूएसए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यूएसए में 1930 में मंदी आई थी, आर्थिक संकट आया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? वन नंबर। चलिए आगे बढ़ेंगे। स्वतंत्र राज्यों के राष्ट्रकुल में भूतपूर्व राष्ट्रीयों की इकाई थी, तो देखिए इंडिया और चाइना इसमें शामिल था। इसमें कौन-कौन शामिल था? इंडिया और चाइना, यानी कि ऑप्शन टू आपका क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। पोलैंड पर जर्मनी द्वारा आक्रमण का तुरंत परिणाम क्या हुआ? तो देखिए जैसे ही पोलैंड पर जर्मनी ने आक्रमण किया, सेकेंड वर्ल्ड वार हो गया, वर्ल्ड वार सेकेंड स्टार्ट हो गया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू। चलिए बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 68 की ओर। यहाँ पे देखो थोड़ा सा आंसर रॉन्ग है, एक्चुअली क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन लिखा थोड़ा सा गलत गया है, भारत होगा यहाँ पे। भारत में सबसे अधिक लंबे समय तक कार्यरत मुख्यमंत्री कौन है? तो देखिए इसका आंसर उन्नीस सौ तिरानवे के अकॉर्डिंग तो सही है, ये तो बात सही है, ये यहाँ से आप देख पाओगे ज्योति बसु इसका राइट आंसर है। लेकिन अभी के अनुसार, अभी के अनुसार जो है ये आंसर बदल गया है। आर के चामलिंग, आर के चामलिंग जो कि सिक्किम के, याद रखिएगा सिक्किम के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने इस रिकॉर्ड को तोड़ा। कितने साल तक ये मुख्यमंत्री थे नीचे कमेंट करके आपको बताना है। गूगल कीजिए, कुछ चीज़ें आप करोगे खुद से तो लॉन्ग टर्म तक आप याद रख पाओगे। सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट के किस न्यायाधीश पर असफल महाभियोग, यानी कि ये सफल नहीं होया, हो पाया था, महाभियोग इन पे लगाया गया था, लेकिन टू थर्ड मेजोरिटी से जो ये जो है लोकसभा और राज्यसभा में पारित नहीं हो पाया था। उस जज का नाम बताना है आपको। तो देखिए उस जज का नाम यहाँ पे देखो मिसिंग हो गया है, सॉरी, बट आंसर देखिए थर्ड है। इनका नाम है रामास्वामी, न्यायमूर्ति एम रामास्वामी इनका राइट आंसर है, याद रख लीजिएगा। पेन पेपर पे आप नोट डाउन कर लो, मैंने आपको नाम बता दिया, ऑप्शन तो यहाँ पे मिसिंग था। प्रतिभूति भूति घोटाले की जांच करने वाले संसदीय समिति की अध्यक्षता किसने की थी? कहाँ है जॉर्ज फर्नांडिस? ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं, याद रखिएगा डिफेंस मिनिस्टर ये रह चुके हैं, और इसका राइट आंसर टू है। चलिए आगे बढ़ेंगे। औद्योगिक क्रांति कहाँ से शुरू हुई? देखिए क्लास नाइन में टेंथ में जब आप पढ़ते थे, ऑब्जेक्टिव वन मार्क के क्वेश्चन इस तरह के बहुत आए होंगे आपके एग्जाम में। राइट आंसर क्या है? इंग्लैंड। सबसे पहले इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई थी। भारत में सहकारिता समिति अधिनियम कब पारित हुआ? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ये क्वेश्चन क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसका राइट आंसर है 1904। कब हुआ था पारित ये? 1904 ईस्वी में, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके सामने ये रहा। किस राज्य को भारत का अन्न भंडार कहा जाता है? बिहार को, पंजाब को, राजस्थान को या उत्तर प्रदेश को? तो देखिए इसका राइट आंसर है यूपी। यूपी को जो है भारत का अन्न भंडार कहा जाता है। यहाँ पे सबसे अधिक गेहूं भी उपजता है, इस बात का खास ख्याल रखेंगे आप, इन चीज़ों को याद रखिएगा। फिलहाल आपको क्या याद रखना है, और हाँ आगे शायद सवाल आए भी, मुझे याद नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो है धान वो कहाँ उगाया जाता है, धान का कटोरा किसे कहते हैं, नीचे कमेंट करके आप लोग उसे बताइएगा, धान का कटोरा भारत में किसे कहा जाता है। किस राज्य में सबसे अधिक चावल उत्पादित किया जाता है? तो चावल में राइट आंसर क्या है? पश्चिम बंगाल। क्या है? पश्चिम बंगाल। भारत की तृतीय पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब की गई थी? टाइम बताना है आपको, क्या बताना है? टाइम। तो याद रखिएगा 1 अप्रैल 1961 को, 1 अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ को जो है तृतीय पंचवर्षीय योजना की शुरुआत हुई थी। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। प्रथम पंचवर्षीय योजना में अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र पर बल दिया गया? कृषि, उद्योग, शिक्षा या यातायात? तो देखिए प्रथम पहली बार जो पंचवर्षीय योजना लाई गई थी उसमें हम लोगों ने कृषि यानी कि एग्रीकल्चर पे पूरा जोर दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी थी? लेकिन ये क्वेश्चन एग्जाम में आपका आएगा नहीं। 2011 के अनुसार या फिर करंटली पूछा जाए तो भारत की अब भी जो यहाँ पे लोगों की संख्या है, हम लोगों ने चीन को पीछे छोड़ा है, एक सौ बयालीस करोड़ दशमलव एट सिक्स लाख, याद रखिएगा एक सौ बयालीस दशमलव आठ छः करोड़। उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के अनुसार भारत की मृत्यु दर क्या थी? ये भी करंट अफेयर्स का है, छोड़ देते हैं। भारत में कुल कितने क्षेत्र पर वन है, ये भी करंट अफेयर्स है, छोड़ देते हैं। योजना आयोग का मुख्य कौन होता है, ये भी छोड़ देते हैं, नहीं ऐसा नहीं कहूँगा, ये तो पीएम होता है, प्राइम मिनिस्टर। लेकिन 2015 में इस आयोग को हटा दिया गया है। अब जो है योजना आयोग नाम का कोई भी जो है संस्था आपको नहीं मिलेगी। इसके स्थान पर नीति आयोग की जो है स्थापना की गई है पीएम मोदी के द्वारा, और प्रधानमंत्री इसका क्या होता है, अध्यक्ष होता है, प्रेसिडेंट होता है। ध्यानचंद्र का संबंध किस खेल से है? तो ध्यानचंद्र को हॉकी का जादूगर कहा जाता था और हॉकी ही इसका राइट आंसर है। और उसी समय पे जब इन्होंने लगातार गोल्ड मेडल हम लोगों को ओलंपिक में दिलाया, भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी हो चुका था। चलिए आगे बढ़ेंगे। और हॉकी पे हम लोग बहुत आगे थे, बट फिर मैट वाली जो है हॉकी आ गई और हम लोग पिछड़ गए। माधव राव सिंधिया किस खेल के संगठन प्रधान है? नहीं पूछा जाएगा, करंट अफेयर्स है ये, ठीक है। किस हिंदी चलचित्र का प्रथम विश्व प्रदर्शन जी टीवी पर हुआ था? तो देखिए टीवी पे जो है प्रथम विश्व प्रदर्शनी किस फिल्म का किया गया था? खलनायक का, मेहरबान का, हमें राही प्यार के। तो देखिए फिर तेरी याद आई, इस फिल्म का जो है प्रीमियर किया गया था। ऑप्शन थर्ड इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। हिंदी धारावाहिक रामायण के निर्माता का नाम आपको बताना है। तो देखिए कौन नहीं जानता इनको, रामानंद सागर, ठीक है, रामानंद सागर। चलिए आगे बढ़ेंगे। कौन सा एक देश दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय संगठन का सदस्य नहीं है? ये क्वेश्चन अभी के समय में 2023 के अनुसार गलत है, लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे के अकॉर्डिंग अफगानिस्तान इसका सही आंसर था। लेकिन अफगानिस्तान अब जो है सार्क कंट्री का सदस्य बन चुका है और ये कब बना है ये क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तो देखिए आपको याद रखना है ये कब बना था, ये बना था 2004 में। कब बना है? 2004 में जो है ये सदस्य बन चुका है। चलिए आगे बढ़ेंगे।
राज्य का मुख्यमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होता है? राज्यपाल, विधानसभा, प्रधानमंत्री या राज्यसभा के प्रति? बहुत ही आसान सा सवाल है। देखिए ये होगा विधान परिषद, ये क्या हो जाएगा? विधान सॉरी विधानसभा, यानी कि दो इसका क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। केंद्र सरकार में राज्य मंत्री की स्थिति क्या होती है? तो देखिए केंद्र सरकार में राज्य मंत्री जो होते हैं वह केंद्र का ऐसा मंत्री होता है। एक्चुअली ये थोड़ा सा मैस हो गया, खैर इसे रहने देते हैं इस क्वेश्चन को, अगले कोई वीडियो में इसके ऊपर मैं डिस्कस कर लूँगा, थोड़ा सा यह मैस हो गया है। अब आपको उस विश्वविद्यालय का नाम बताना है जो कि केंद्रीय विश्वविद्यालय है। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, मुंबई विश्वविद्यालय, कलकत्ता विश्वविद्यालय या कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय। तो इसका राइट आंसर देखिए अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय जो है सेंट्रल लेवल का यूनिवर्सिटी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी राज्य में सामान्यतः किसके परामर्श पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है? तो गवर्नर के शासन, गवर्नर अगर बोल दें कि भैया यहाँ पे स्थिति ठीक नहीं है तो राष्ट्रपति राज्यपाल की सलाह पे राष्ट्रपति शासन लगा देते हैं। याद रखिएगा राज्यपाल जो है राष्ट्रपति का ही प्रतिनिधि होता है। गोवा राज्य में किस उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में है? यानी कि गोवा जो है किस हाईकोर्ट को मानता है? आंध्र प्रदेश, मुंबई, केरल या कर्नाटक? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बॉम्बे। उस समय ये बॉम्बे था, लेकिन अभी ये हो चला है मुंबई। अभी ये क्या हो चुका है? टर्न होकर मुंबई। याद रखिएगा इस तरह के क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। कौन सा प्रसिद्ध हिंदी कवि संसद का सदस्य रह चुका है? तो देखिए ये राज्यसभा के सदस्य बने थे, इनका नाम है रामधारी सिंह दिनकर। इनका नाम क्या है? रामधारी सिंह दिनकर। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थर्ड। क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ तिरानवे में ये बने थे, ये भी याद रख लेना, खैर ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Letter France the father to the daughter, यहाँ पे आर छूट गया है, तो ये किसने लिखा था? याद रखिएगा ये हमारे देश के प्रथम राष्ट्रपति सॉरी प्रधानमंत्री, जिनका नाम क्या है? जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने लिखा था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी अमेरिकी राष्ट्रपति ने अपने कार्यकाल के दौरान, यानी कि उनका शासनकाल चल ही रहा था और समय पूरा नहीं हुआ और उन्होंने इस्तीफा दे दिया, उस राष्ट्रपति का नाम आपको बताना है। देखिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जॉर्ज बुश इनका नाम है। इनका नाम क्या है? जॉर्ज बुश। चलिए आगे बढ़ते हैं। गुगली खेल जो है ये किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट में गुगली दिया जाता है, गुगली बॉल स्पिनर करते हैं, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू क्रिकेट। ठीक है, भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति कौन है? तो भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ हैं, जो कि पश्चिम बंगाल के पहले क्या थे? गवर्नर थे, लेकिन अब हमारे वो उपराष्ट्रपति हैं। और भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति का नाम है सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जिनके जन्म दिवस पर हम लोग शिक्षक दिवस भारत में मनाते हैं, जो कि क्या है? पाँच सितंबर। क्या है? पाँच सितंबर। चलिए आगे बढ़ेंगे।
संविधान के बयालीसवें संशोधन में किस विषय को राज्य सूची से समवर्ती सूची में हस्तांतरित किया गया है? तो देखिए ये है शिक्षा। ये क्या है? शिक्षा। शिक्षा के ऊपर जो है कानून मोदी जी भी बना सकते हैं और आप नीतीश कुमार भी बना सकते हैं। अगर आपके राज्य के मुखिया का नाम क्या है, योगी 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 आदित्यनाथ है, तो वो भी यहाँ पे बना सकते हैं। ठीक है, राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है? तो देखिए ये होता है एडवोकेट जनरल। लेकिन अगर सेंट्रल में पूछ लिया जाए, केंद्र में पूछ लिया जाए, तो उसका नाम है अटॉर्नी जनरल। याद रखिएगा, एग्जाम में ये बहुत बार पूछा जाता है। रिटर्निंग अधिकारी कौन होता है? तो देखिए रिटर्निंग अधिकारी वो होता है, वह अधिकारी जो किसी निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव के लिए उत्तरदायी होता है, अकाउंटेबल होता है और रिजल्ट की यानी कि परिणाम की घोषणा करता है। राज्यपाल नियुक्त की जाने के लिए कम से कम कितनी एज होनी चाहिए? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पैंतीस साल। लेकिन पीएम बनने के लिए, देश का पीएम बनने के लिए और सीएम बनने के लिए ये मिनिमम एज 25 साल रखी गई है। लोकसभा और विधानसभा लड़ने के लिए भी न्यूनतम आयु 25 है, लेकिन भारत का प्रेसिडेंट या फिर वाइस प्रेसिडेंट बनने के लिए न्यूनतम उम्र सीमा 35 वर्ष होनी चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट है एज वाला ये क्वेश्चन, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखिएगा। मैंने तिरानवे और छियानवे के क्वेश्चन पेपर करा दिए। जल्द ही, आई रिपीट, जल्द ही उन्नीस सौ अंठानवे का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उसे हम लोग जो है आप लोगों के सामने रखेंगे। नीचे कमेंट करके जय हिंद जरूर लिखिएगा। आपने वीडियो यहाँ तक देखी, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक इस वीडियो को शेयर करें, साझा करें और लाइक वाला बटन दबा देना है आपको। Thank you so much.